Dear students welcome back. यदि आप इस सीरीज को फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि क्या प्रयास है हम सभी का कि UGC-NET के जितने अभी तक क्वेश्चन आए हैं उनको डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में थीम वाइज सारे पेपर को एनालाइज किया जाए और उसमें जो एडिशनल इंफॉर्मेशन होता है उसके रेंज जो लेवल उसको समझा जाए, जिससे कि UGC-NET की तैयारी की जाए। मुझे लगता है कि बेस्ट वे UGC-NET जैसे एग्जाम की तैयारी इसी तरीके से करनी चाहिए, क्वेश्चन के ही थ्रू, ना कि आप रिसोर्सेज पर के आप इस एग्जाम को बहुत डिफिकल्टी होगी आपको क्रैक करने में। उस सिलसिले में हम लोग पहुंच गए हैं लास्ट पार्ट, पार्ट फोर, जिसमें बचे खुचे हुए जो साइकिल्स हैं, आप देखेंगे कौन-कौन से साइकिल हैं, उसको हमने लिया है। इस पार्ट की शुरुआत कर रहे हैं Western Political Thought से और अगले पंद्रह दिनों में ये साइकिल हम खत्म कर देंगे और फिर होगा तो इसको एक बुक फॉर्म में भी आप लोग को सारे पेपर को थीम वाइज लाने की कोशिश करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। इसकी सिलेबस तो मैं हमेशा कहता हूं, कोई नई बात नहीं है, पढ़ लीजिए। इसमें मैंने लाल वो दिया है जो कि यूजीसी, यूजीसी की जो सीबीसीएस सिलेबस है अंडर ग्रेजुएट में उससे आगे है, तो वो मैंने कवर नहीं किया है, लेकिन अब तो काफी चीजें जैसे ग्राम्स की मैंने कवर कर दिया है और कई जगह जो है इन सबको मैंने अलग-अलग वीडियो में बताया हुआ है। कन्फ्यूशियस ऑफ कोर्स नहीं बताया, और जो ब्लैक से है वो तो उस पर तो आप वीडियो पॉल साइंस हेल्प में देख सकते हैं, अदरवाइज इसको कहीं से भी आप पढ़ लीजिए, नहीं तो जो क्वेश्चन है उसके थ्रू भी आपको काफी रिवाइज हो जाएंगे इन थिंकर्स के थॉट का। इससे पहले कि हम इसको शुरू करें, लेट मी अलाउ कि एक जो इंडेवर मैं कर रहा हूं ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का एक ग्रुप बना करके, एक तरह से वो मेंबरशिप ग्रुप है और वो Political Science HELP कम्युनिटी को सस्टेन करने का भी एक प्रयास है और उसमें बहुत सारे फैसिलिटी मेंबर्स को मिल रहे हैं। उसमें सबसे बड़ी जिसके लिए बनाया गया है वो है कि एवरी वीक जो है दो प्रैक्टिस टेस्ट सौ क्वेश्चन का आपको मिलेगा डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। ऑफकोर्स ये पीजी Entrance test के लिए जनरली शुरू किया था मैंने, लेकिन इसमें काफी UGC-NET के भी स्टूडेंट हैं। यदि आप इंटरेस्टेड हैं, ये सब इसमें बेनिफिट लिखे हुए हैं, लेकिन बहुत सारे बेनिफिट है जो आपको वहां पे आने पे लगेगा, क्योंकि मैं जितना कोशिश कर सकता हूं अपने मेंबर्स के लिए वो करेंगे ऑफकोर्स, क्योंकि वो मेंबर्स हैं, they are sustaining the community. यदि आप इंटरेस्टेड हैं ज्वाइन करने में तो आप मेल कर सकते हैं अपने टेलीग्राम मोबाइल नंबर के साथ इस मेल आईडी पे, और फिर मैं आपको गाइड करूंगा कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं मेंबरशिप ग्रुप को। अब आइए क्वेश्चन आंसर का दौर शुरू करते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि जो पार्ट वन था उसमें हमने जून दो हज़ार अठारह से बीस तक के ईयर के पेपर को कवर किए थे। उसमें जो छूटा हुआ था वो जनवरी दो हज़ार सत्रह और नवंबर दो हज़ार सत्रह के और बाकी दो हज़ार तेरह का कुछ था जो इस पार्ट में इंक्लूडेड है। इस पार्ट में सारे अब वो कवर हो गए जितने भी साइकिल के क्वेश्चन है। सो जनवरी दो हज़ार सत्रह पेपर टू देखते हैं।
Which one of the following is not a source of Plato's theory of ideas? आपको पता है उन्होंने प्लेटो ने थ्योरी ऑफ आइडिया या थ्योरी ऑफ फॉर्म दिया, वो तो एक आइडियलिज्म जिसको कह सकते हैं, रैशनलिज्म भी आप कहते हैं, रैशनलिस्ट थॉट, वो उसके प्रतिपादक थे, प्रोपाउंडर थे। तो उनकी जो थ्योरी ऑफ फॉर्म या आइडिया है उनका उन्होंने जो लिया था किससे, वो इन्फ्लुएंस्ड हुए थे, तो वो इनसे भी इन्फ्लुएंस हुए थे। नाम देख, देख लीजिए, Heraclitus, the notion of sphere of becoming, क्योंकि आपको पता है कि थ्योरी ऑफ जो आइडियाज या फॉर्म क्या थे वो बीइंग थे, और वो जो, जो वर्ल्ड में जो वो हो जाते हैं वो है जो विजिबल वर्ल्ड है, वर्ल्ड है वो हो जाता है वर्ल्ड ऑफ बिकमिंग। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, बीइंग वर्सेस बिकमिंग, उससे उन्होंने लिया था। सोक्रेटिस से तो उन्होंने कितनी ही चीजें ली थी, आप उसमें ये भी जोड़ लीजिए डॉक्ट्रिन ऑफ कॉन्सेप्ट, और इला इलियाटिक्स से उन्होंने idea of sphere of absolute being लिया था। उनके अनुसार से आइडिया जो है वो एब्सोल्यूट एंटिटी है, वो कभी नष्ट नहीं होते, कभी उसमें कोई चेंज नहीं होता है, वो हमेशा इटर्नल रहते हैं। और जो वर्ल्ड ऑफ बिकमिंग है उन आइडिया को वो वस्तु धारण करता है, जैसे कि फूल होने का आइडिया वो कभी जो है मिटता नहीं है, लेकिन एक फूल जो है वो मिट जाता है कुछ दिन में। तो इन सबसे लेकिन उन्होंने जो है ये कहीं से इन्फ्लुएंस वो नहीं हुए थे। आप देख भी सकते हैं इसमें जो वर्डिंग है, आप कॉमन सेंस से absolute asceticism and rigorous self mortification, ये सब उनके आइडियाज में है भी नहीं। आप कॉमन सेंस से इसको ऑड वन आउट कर सकते हैं। यहाँ पे आप बाकी जो है पढ़ लीजिए, मैंने काफी कुछ लिखा है, इसको अभी रुक जाइए, यहाँ पे पढ़ लीजिए। अब यहाँ पे ये जो एरिस्टोटल जो शिष्य थे, उसके स्टूडेंट थे प्लेटो के, लेकिन उन्होंने प्लेटो के आइडियलिज्म को काटा और थोड़े प्रैक्टिकल इंपेरिकल वे में पॉलिटिकल थ्योरी दिया, इसलिए उनको फादर ऑफ Political Science भी कहते हैं, father of comparative political science भी कहते हैं, क्योंकि उन्होंने लगभग एक सौ अंठावन जो कॉन्स्टिट्यूशन थे उस समय के यूरोप में उसको स्टडी करके छह आइडियल टाइप ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में डिवाइड किया था, आपको पता है। तो उनका जो है चार उन्होंने आ, उन्होंने थ्योरी ऑफ कॉजेशन दिया था। मतलब उनका कहना था कि सब कुछ जो है वो मोशन में है, मतलब सब जो है चेंज हो रहा है, एवरीथिंग बनता है, डेवलप होता है, बिगड़ जाता है, नेचर में तो यही होता है। तो उसके पीछे जो कॉजेशन है, मतलब वो उसके पीछे जो फैक्टर है जो उसको क्रिएट करता है, उसको चार पार्ट में बांटा था। उसमें से पहला जो है वो फॉर्मल कॉज था, या पहले ले लीजिए आप मटेरियल कॉज फर्स्ट पे आता है, जिस मैटर से जो है वो कोई भी जो चीज है बना है। और फिर उसके बाद जो है फॉर्मल कॉज, तो आप यहाँ पे देखिए मटेरियल कॉज को आप टू से मिला लीजिए, सी का टू, तो सी के टू से ही आपका बात बन जाता है। तो अब यहाँ पे आप देखिए फॉर्मल कॉज जो है वो है substance and essence of thing, मतलब वो उसका जो सॉरी फॉर्मल कॉज मतलब जो जो भी कोई चीज है उसका इसेंस क्या है, उसके उसमें सब्सटेंस क्या है, कंटेंट क्या है। और फिर उसके बाद इफिशियंट कॉज आता है, इफिशियंट कॉज ए का यहाँ से आप मिला सकते हैं, the purpose towards which the improvement the movement is directed, मतलब इफिशियंट कॉज जो है वो उसका पर्पस है, मतलब किस लिए वो बना है। जैसे टेबल बना है तो वो किस लिए बना है, उस पर काम करने के लिए, मतलब उस पर कुछ रखने के लिए, कुर्सी बनी है बैठने के लिए। और फाइनल जो है वो फाइनल कॉज है, मतलब द कॉज ऑफ मोशन, मतलब किस पर्पस से, क्या पर्पस है जिसके लिए वो बनाया गया, तो फाइनल पर्पस क्या है। कई एग्जाम में इवन UGC-NET में इसका सीक्वेंस पूछा जाता है, तो सीक्वेंस पहले मटेरियल कॉज है, फिर फॉर्मल कॉज है, एफिशिएंट कॉज है एंड फाइनल कॉज है। इसका और डिस्कशन जो है मेरे यूट्यूब वीडियो एरिस्टोटल पार्ट वन में आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए रीजन एजर्शन है, for Locke, John Locke, labour is the source and justification of property. सही है, उन्होंने लेबर थ्योरी ऑफ प्रॉपर्टी दिया था। उनका कहना था कि जब अपने हम लेबर को अन अनओन्ड नेचुरल चीजों में मिक्स कर देते हैं, जैसे जमीन के टुकड़े में मिक्स कर देते हैं, तो वो जमीन का टुकड़ा हमारी प्रॉपर्टी बन जाता है। This is called labour theory of property, जिसको कि रॉबर्ट नॉजिक जो है बहुत वीमेंटली काटते हैं। तो for Locke labour is the source and justification of property. Reason है its function is to turn the earth into consumable goods. तो ये दोनों एक दूसरे को एक्सप्लेन भी करता है, सही भी है, यही उनका लॉजिक भी था, इसलिए ए है। अब यहाँ पे पूछा गया कि वेल ऑफ इग्नोरेंस जो रॉल का है उसमें से कौन सा जो है वो सही नहीं है उसके बारे में। Veil of ignorance and original position आपको पता है, एक तरह से आंख पे पर्दा है, उसकी मेमोरी लॉस हो गई है। जो रॉल की थ्योरी ऑफ जस्टिस में वो इंडिविजुअल जो बैठ करके प्रिंसिपल बना रहे हैं जस्टिस का, वो कुछ नहीं जानते हैं। दे डोंट नो कि उनका सोसाइटी में स्थान क्या है, उनका क्लास पोजीशन क्या है, उनका सोशल स्टेटस क्या है, उनका फॉर्चून क्या है, मतलब उनको कितना पैसे के साथ वो पैदा हुए हैं या वो गरीब घर में पैदा हुए हैं, उनका नेचुरल इंडोमेंट क्या है, लंबे हैं, मोटे हैं, तगड़े हैं, छोटे हैं, बीमार हैं, कुछ उनको पता नहीं है। No one knows for even party do not know their conception of the good. मतलब यहां तक कि उनको ये भी पता नहीं है कि उन क्या लाइफ का गोल होना चाहिए, मतलब क्या है गुड लाइफ, उसका कॉन्सेप्शन भी उनको नहीं था। लेकिन ये वाला पे आप अटक जाएंगे, the parties know their special psychological propensity not, ये नहीं जानते, ये भी वो नहीं जानते कि उनका साइकोलॉजिकल इंक्लिनेशन किधर है, किस तरफ है, ये भी वो नहीं जानते हैं। वो ये भी नहीं जानते कि उनका सेक्स क्या है, मेल है, फीमेल है, उनका आ, कोई भी मतलब उ, उ, उनको कुछ भी पता नहीं। तो ऐसे कंडीशन में जब वो बैठ के प्रिंसिपल ऑफ जस्टिस बनाएंगे तो वो ये सोचेंगे भाई हम गरीब भी हो सकते हैं, तो ऐसा रूल बनाओ कि गरीब एटलीस्ट जिंदा रहे। तो इसलिए वो डिफरेंस प्रिंसिपल पे भी एक्ट करेंगे। सब कोई को लिबर्टी चाहिए इक्वल अमाउंट में, तो इक्वलिटी ऑफ लिबर्टी प्रिंसिपल पे वर्क करेंगे। सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी चाहिए और पॉलिटिकल ऑफिसेज या कोई भी ओहदे पाने के लिए, तो उसके लिए वो बनाएंगे। तो मतलब रॉल ने इसलिए किया था वेल ऑफ इग्नोरेंस या ओरिजिनल पोजीशन का जो थॉट प्रोसेस जो लाए थे डिवाइस, कि जिससे कि जो बायस होता है, जो पक्षपात होता है डिसीजन मेकिंग में, वो ना हो पाए, क्योंकि किसी को कुछ पता ही नहीं है, वो अपने बैकग्राउंड के बारे में, इवन साइकोलॉजिकल प्रोपेंसिटी पता नहीं है, कॉन्सेप्शन ऑफ गुड पता नहीं है, तो वो एक इंपार्शियल डिसीजन लेंगे जो जस्टिस एज फेयरनेस होगा।
Who among the following describe the welfare state as a kind of enslavement? किसने कहा कि जो वेलफेयर स्टेट है एक तरह से वो बेगार है, मतलब एक तरह से बंधक है, इंस्लेवमेंट है। तो ये कहने वाले आप जानते हैं रॉबर्ट नॉजिक हैं। रॉबर्ट नॉजिक जो है लिबर्टेरियन थे, उन्होंने रॉल के थ्योरी को भी काटा था, उन्होंने डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस को भी गलत बताया था। तो उनके अनुसार से जो है टैक्सेशन जो है वो फोर्स लेबर के जैसा है, और जो वेलफेयर स्टेट है वो तो बहुत हैवी टैक्स लगाती है, तो इसीलिए वो इंस्लेवमेंट के जैसा है। फोर्स लेबर एक स्लेवरी है तो इंस्लेवमेंट हो गया। हु अमंग, यहाँ पे देखिए कार्ल पॉपर को छोड़ दीजिए तो हयाक भी लिबर्टेरियन है, मिल्टन फ्रेडमैन भी लिबर्टेरियन है, तो ये तीनों को याद कर लीजिए। और कार्ल पॉपर को याद कीजिए फॉल फॉल्सिफिएबिलिटी ऑफ साइंटिफिक थ्योरी के लिए। कार्ल पॉपर को याद कीजिए, इन्होंने पीस मिल सोशल इंजीनियरिंग का कॉन्सेप्ट दिया, और इसको इनको इसलिए भी याद कीजिए कि उन्होंने मार्क्स, हेगल और प्लेटो को जो है एनिमीज ऑफ ओपन सोसाइटी करार कर दिया था अपने बुक में। Who among the following emphasized on procedural theory of democracy highlighting three criteria? ये बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन है, एक बार आप देख लेंगे भूलेंगे नहीं। डहल ने जो है, रॉबर्ट डहल जो कि पॉलीआर्ची नाम की बुक लिखे हैं, प्लूरलिज्म, प्लूरलिस्ट थिंकर हैं, प्लूरलिज्म को सपोर्ट करते हैं, उन्होंने एक बुक लिखा था डेमोक्रेसी एंड इट्स क्रिटिक, उसमें उन्होंने जो है प्रोसीजरल थ्योरी ऑफ डेमोक्रेसी दिया था, हाईलाइटिंग थ्री क्राइटेरिया। लिपसेट को आप जो है आ, मुझे लगता है पॉलिटिकल मैन इन्होंने लिखा था, मेमोरी से मैं बोल रहा हूँ, उसके लिए आप जानते हैं, ये भी एक प्लूरलिस्ट थिंकर रहे हैं। सुमपीटर को जो है आप जानते हैं कि इन्होंने एक इलिटिस्ट थ्योरी ऑफ डेमोक्रेसी दिया था। इन्होंने ये कहा था कि democracy is simply a method by which we select और elect our ruler through periodic election. तो ये सब थोड़ा बहुत आप जान लीजिए, वोलिन के बारे में आप पढ़ लीजिएगा और नेट पे। Which of the following is not a formulation of Max Weber? अब इसको पढ़िएगा, ये मैं मतलब खुद भी बहुत कन्विंस नहीं हूं तो आप इसको मैं पूरा पढ़ नहीं रहा हूं। इसका आंसर सी है, आप पढ़ करके थोड़ा समझ लीजिएगा, मैंने केवल आंसर बता दिया है, बाकी तो बहुत सही है, लेकिन ये ये क्यों जो है गलत है आ, ये थोड़ा सा बहुत क्लियर नहीं है, बहुत वेग क्वेश्चन है ऑप्शन, बाकी सब सही है, पढ़ लीजिए। Who said that federalism require a people who desire union but must not desire unity? मतलब यूनियन भी चाहिए लेकिन यूनिटी भी नहीं चाहिए, मतलब यूनिटी इन डाइवर्सिटी चाहिए। तो ये कहने वाले जो है एवी डाइसी हैं। एवी डाइसी को आप जानते हैं, रूल ऑफ लॉ इन्होंने क्वाइन किया था, ये कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के बहुत बड़े ज्ञाता थे इंग्लैंड के। इन्होंने बुक लिखा था introduction to the study of law of the constitution. यहाँ पे जेम्स ब्राइस का जिक्र है, तो जेम्स ब्राइस भी एक ज्यूरिस्ट थे, वो हिस्टोरियन, लिबरल पॉलिटिकल, उनका जो अमेरिकन कॉमनवेल्थ है बहुत फेमस बुक है, तो कहीं ना कहीं आपको आ जाएगा। फाइनर जो है, जिन्होंने कि बहुत सारे क्वाइन किए हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पे भी, इन्होंने प्रेशर ग्रुप को एनोनिमस एम्पायर का है, वो भी क्वेश्चन पूछा जाता है। केसी वेयर जो है, जिन्होंने इंडिया को क्वाजाई फेडरल स्टेट कहा था, ये भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है।
तेरह नंबर क्वेश्चन पर the assertion that there is no direct connection between the shape of a political culture and stability of governance. अब ये तो बहुत ही ऑकवर्ड अर्बिट क्वेश्चन है, इसका आंसर जो है लिस्पार्ट है, प्रोनाउंसिएशन मत जाइए मेरी गलत है। अब इनके लिस्पार्ट के बारे में आप ये सब पढ़ लीजिए, मैंने यहाँ पे दे दिया। इसमें ये जरूर याद रखिएगा कि एक कंसोसिएशनल डेमोक्रेसी के बारे में इन्होंने सबसे ज्यादा रिसर्च किया है। कंसोसिएशनल डेमोक्रेसी क्या होता है, जहां पे कि समाज इतना विखंडित है, जैसे बेल्जियम में है, कि कोई एक ग्रुप जो है रूल नहीं कर सकता है, तो वहां पे कैसे डेमोक्रेसी डिवाइड होती है पावर इन डिफरेंट कम्युनिटी में, जो कि लैंग्वेज या इथनिसिटी के बेसिस पे डिवाइडेड होते हैं, ये कंसोसिएशनल डेमोक्रेसी है, power sharing in a multi ethnic या मल्टी रेशियल नेशन। अब आइए जनवरी 2017 पेपर थ्री पे चलते हैं, जिसमें कि 75 क्वेश्चन होते थे। सेकंड क्वेश्चन देखिए, who among the following disputed the view that human behaviour could be adequately described without reference to the intentions, motives and reasons of the actor involved. अब ये एक बिहेवियरलिज्म का एक काइंड ऑफ क्वेश्चन है, लेकिन इसके एकदम अर्बिट है इसका आंसर, ये पीटर विंच इसका आंसर है। उन्होंने अपनी बुक, उन्होंने एक लिखा था आइडिया ऑफ सोशल साइंस, उसमें इन्होंने ये बात कही थी। तो आप बस एक बार पढ़ लीजिए, यदि कहीं सेकंड टाइम रिपीट हुआ तो आपको होगा, नहीं तो अदरवाइज इस टाइप के क्वेश्चन के लिए आप तैयारी नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे इस नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, जॉन रॉल में तो आप तुरंत मिला लेंगे जस्टिस एज फेयरनेस, बहुत इजी, ए का थ्री तो ए का थ्री, लेकिन आप अटक जाएंगे उसके बाद कि दो ऑप्शन है इसमें से क्या, और बाकी सब एकदम अननोन है, इसलिए मैंने सीधा आंसर दे दिया है, सी इसका आंसर है। पढ़ लीजिए, ये भी थोड़ा अर्बिट है, लेकिन एक बार यदि आप देख लेंगे तो बहुत ये कॉन्सेप्ट जो है आपको कहीं यूज हो जाएगा। अब यहाँ आइए चार नंबर क्वेश्चन में, reason assertion, Lenin produced a new theory of revolutionary function of the intellectual. मतलब इंटेलेक्चुअल को वो इन्वोक करते हैं कि आप रिवॉल्यूशन क्रिएट करो अपने आइडिया से, आप लेबर में भावना भरो रिवॉल्यूशन का, प्रोलेटेरिएट रिवॉल्यूशन का। और इसीलिए वो कहते हैं कि idea and not the material condition of production are the effective causes of revolution. यहाँ पे वो मार्क्स को पलट देते हैं, मार्क्स जो है सारा कुछ जो है वो मटेरियल कंडीशन ऑफ प्रोडक्शन से डिटरमिन करते हैं क्लास स्ट्रगल को, लेकिन ये कहते हैं कि नहीं, आइडियाज होने जरूरी हैं, जो ग्राम्स्की भी कहीं ना कहीं कहते हैं सिविल सोसाइटी में आइडिया जो है वो हेजेमनी को तोड़ता है या बनाता है, ना कि मटेरियल कंडीशन केवल। तो वही बात है, तो ये सही रीजन भी है, इसका एक्सप्लेनेशन भी है, इसीलिए ये ए है। ये जो है मैचिंग छह नंबर आसान है। क्यों आसान है? क्योंकि रिपब्लिक को आप जो है सीधा आप इससे मैच कर देंगे डी के टू से, तो डी के टू और आपका ये सॉल्व हो जाता है। सो इतना आसान है। आगे लेकिन देख लीजिए ये सारे प्लेटो के बुक्स हैं या डायलॉग कहते हैं, तो बहुत सारे डायलॉग फॉर्म उन्होंने लिखा था। खास करके टेमेयस के बारे में देखिए मैंने यहाँ पे दे दिया है, ये फिजिक्स, स्फेयर ऑफ फिजिक्स है, मतलब कि नेचुरल साइंस की कैसे अर्थ पे लाइफ क्रिएट हुआ उसके बारे में उन्होंने लिखा है, जो गौतम बुद्धा ने भी इस पे काफी लिखा है। तो ये टेमेयस बुक के बारे में कई बार पूछा जाता है। टेमेयस, क्रीटो, लॉ, स्टेट्समैन, ये सब जो प्लेटो के बुक है वो छिपे हुए हैं और वो सब कंपटीशन में पूछ दिया जाता है, तो उनके बारे में थोड़ा बहुत जान लीजिए।
रीजन एजर्सन देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन में, no genuine understanding of Aristotle can endorse the opinion that his philosophical system was the opposite of Plato. मतलब ये कहता है कि वो प्लेटो के बातों को काटते जरूर थे, लेकिन ये कहना गलत होगा कि उन्होंने प्लेटो का बिल्कुल अपोजिट कहा है। वो प्लेटो से काफी इन्फ्लुएंस थे, उनके लॉ को लेकर के स्टेट में जो जो लॉ बुक में जो उन्होंने जिस तरह की स्टेट की कल्पना की थी उसी के बेसिस पर अपना बेस्ट प्रैक्टिकल स्टेट भी बनाया था। तो Aristotle system is an attempt to philosophize on idealism free from defects of Plato system. तो ये जो है सही रीजन है, ये इसको एक्सप्लेन भी करता है, ये इसका ए है, और इसको एक बार पढ़ लीजिएगा ये जो कहना चाहता है। यहाँ देखिए next reason assertion question, Machiavellian stands for double standard of moral, एकदम बिल्कुल सही है। One for the rural, rural के लिए अलग लॉ है, अलग मोरलिटी, अलग एथिक्स है, और जो कॉमन प्राइवेट सिटीजन के अलग। The ruler as the creator of the state is not only outside the law and outside morality as well. सही है, जो क्रिएटर है स्टेट का वही लॉ को क्रिएट करता है, तो खुद उस पर वो लॉ लागू नहीं होता है, मतलब कि king is above law, it's like that. तो ये उसका रीजन भी है, सही है, तो ये ए है। Whose idea of the following were incorporated in the philosophical radicalism of utilitarianism? ये क्वेश्चन बड़ा सुनने में ऑकवर्ड लगता होगा। ये पूछ रहा है कि जो यूटिलिटेरियनिज्म में किसके आइडिया को लिया गया है जिसको कि फिलोसॉफिकल रेडिकलिज्म यूटिलिटेरियनिज्म का कह सकते हैं। तो इसको सिंपल ढंग समझिए कि इसमें से किस थिंकर ने यूटिलिटेरियनिज्म को इन्फ्लुएंस किया है, वो थॉमस हॉब हैं। क्यों? क्योंकि थॉमस हॉब्स का यदि आप पढ़ेंगे तो हेडोनिज्म जो है उनके थॉट में, हेडोनिज्म क्या है? प्लेजर पेन की थ्योरी, मतलब कि मनुष्य जो है, हर मनुष्य अधिक से अधिक प्लेजर प्राप्त करना चाहता है, पेन कम से कम उसको अवॉइड करना चाहता है पेन को। वही बात उन्होंने जो है यहाँ पे कही, इसको आप पढ़ लीजिएगा, मैं यहाँ नहीं पढ़ रहा हूँ टाइम के चलते, मैंने अपने वीडियो में इसको एक्सप्लेन किया। उनका ये कहना था कि जो बेसिक जो एप्टीट्यूड हमारे एट्रीब्यूट हमारे में होती है वो वही है, पेन और प्लेजर की होती है। कुछ चीजों को देख के हमें प्लेजर होता है, उसको हम गले लगाते हैं, उसकी तरफ बढ़ते हैं, और कुछ से पेन होता है उसे हटते हैं। तो ये थॉट जो यूटिलिटेरियनिज्म है बेंथम में लिया, तो थॉमस हॉब। अब एजर्सन देखिए, कार्ल मार्क्स, दस नंबर क्वेश्चन पढ़ रहा हूं। Karl Marx is interpreted by some as an economic determinist but by others as human socialist. ये बात सही है, कई जगह जब वो कहते हैं कि बेस जो है सुपर स्ट्रक्चर को डिटरमिन करता है तो इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म करते दिखते हैं, लेकिन जब वो एलिनिएशन की बात करते हैं, जब वो फ्रीडम की बात करते हैं, इमेंसिपेशन की बात करते हैं, तब वो ह्यूमनिस्ट सोशल साइंटिस्ट नजर आते हैं। वो इसलिए होता है कि the problem stem from the wide range and complex nature of his own writing. मतलब वो इतना वाइड लिखते हैं ना, और कितने इशू पर उन्होंने लिखा है कि वो कई बार लोग कंफ्यूज कर जाते हैं कि इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म है या ह्यूमन सोशलिज्म है। तो ये ए एकदम बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे एक बहुत लंबा सा एक कोट है, आ, ये इसको चलिए मैं पढ़ता नहीं हूँ, ये कहते हैं इसमें बेसिकली ये जॉन लॉक ने कहा है। जॉन लॉक अपने सेकंड ट्रीटी ऑफ गवर्नमेंट में बोलते हैं कि जो ये लॉ जो बनती है, लॉ क्या है, जैसे कि मान लीजिए पार्लियामेंट बनाती है लॉ, इसको पॉजिटिव लॉ भी बोलते हैं, मतलब नेचुरल लॉ नहीं जो ह्यूमन अपने लिए बनाता है। तो वो लॉ क्या है, वो बेसिकली जो है पब्लिक गुड के लिए है, मतलब उससे जो है सोसाइटल कॉमन गुड पूरा होता है, उससे किसी का पर्सनल इंटरेस्ट या किसी ग्रुप का इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए। वो प्रॉपर्टी की रक्षा के लिए होता है, समाज में मतलब कि एक सोशल ऑर्डर बना रहे हैं उसके लिए होता है। तो जॉन लॉक लॉ को यहाँ पे डिफेंड कर रहे हैं। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, who among the following said the ideology is the most elusive concept in the whole social science. Of course ऐसा आइडियोलॉजी क्या है, इस पे मार्क्स से लेकर के और सबने कितनी कितनी बातें की है, और लेकिन ये क्वेश्चन बहुत अर्बिट है, ये खुद कोई बहुत इल्यूसिव क्वेश्चन है। ये डेविड मैकलन ने जो है इस बुक में आइडियोलॉजी में ये बात कही थी, तो बहुत ही अर्बिट है। Arrange the following works of Shri Aurobindo, ये तो मैं छोड़ रहा हूँ, ये गलती से यहाँ आ गई है, ये आईपीटी में हम लोग चर्चा करेंगे। Who among the following argued, उसे पढ़ लीजिएगा आप, इसके क्रोनोलॉजिकल यदि सजाना है तो सजा लीजिए। Who among the following argued that the only purpose for which power can be rightly fully, इसको पढ़ लीजिएगा, ये बहुत फेमस कोट है जॉन स्टुअर्ट मिल को हार्म प्रिंसिपल देते हुए उन्होंने कहा है, मैंने दर्जनों बार अपने वीडियो में बताया हार्म प्रिंसिपल क्या है, मतलब सोसाइटी को कोई हक नहीं है किसी के पर्सनल मामले में टांग अड़ाने की जब तक कि वो अदर रिगार्डिंग एक्शन ना हो जिससे कि दूसरे को हार्म पहुंचे। John Stuart Mill, the champion of liberty. अब आइए नवंबर 2017 पेपर टू में चलते हैं। नेक्स्ट सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए, एकदम बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। According to Plato justice is, तो one man one work one class one duty. इसको कई एग्जाम में UGC-NET में भी ऐसे पूछते हैं कि इनका जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है वो basically functional division of society है, जस्ट लाइक इंडियाज वर्ना सिस्टम, जिसमें कि जो आपकी एप्टीट्यूड है उसके अनुसार से आपको ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र में डिवाइड किया जाता है। ओपन है, एजुकेशन के बेसिस पे आप अपना उसको चेंज कर सकते हैं। तो एक तरह का ओपन कास्ट सिस्टम जैसी व्यवस्था थी, one man one work one class one duty. Given below are two statement. तो चलिए एजर्सन देखते हैं। ओक्सट ऑक्सॉट जो कि हिस्टोरिकल मेथड के प्रोपोनेंट रहे पॉलिटिकल थ्योरी में, कंजर्वेटिव भी हैं। Oakeshott says Hobbes is the greatest political thinker produced by English speaking people. ये सही है, उन्होंने ऐसा कहा था और ये रीजन भी सही है। No other thinker can match his philosophical foundation and clarity of thought. बहुत क्लियर थॉट उनका है, साइंटिफिक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड कहते हैं, लेकिन ऐसी बातें कहते हैं जो लोगों को सुनने में अच्छी नहीं लगती, इसलिए वो लॉक से कम पॉपुलर हुए। तो A. Hegel's dialectical method was, dialectical method क्या था बेसिकली कि हर मैटर में, हर इंटिटी में दुनिया के कंट्राडिक्शन अंतर्निहित है, खुद उसमें उसका अंतर्विरोध छिपा हुआ है, लेकिन वो अंतर्विरोध जो है वो ही डेवलपमेंट होता है, क्योंकि जो चीजें हैं उसका जो अपोजिट होता है वो उसको मिल करके हायर लेवल पे सिंथेसाइज करता है। यही उनका थ्योरी ऑफ डायलेक्टिकल है।
जो कि मार्क्स ने आगे बढ़ाया अपने materialistic materialistic dialectical historical approach में। इन्होंने आइडिया के लिए बात कहा था, उन्होंने मटेरियल कंडीशन के लिए बात कही। तो ये उन्होंने जो दिया था to solve the problem of contradiction, जो कि ह्यूमन का इटर्नल प्रेडिकामेंट है, जो कंट्राडिक्शन है, उसको सॉल्व करने को उनका contradiction is not bad. Who distinguish the young Marx from the old Marx, पांच नंबर क्वेश्चन देख रहा हूं। तो ये इस इनके बारे में आप जानते होंगे यदि आप UGC-NET की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि पीजी में इनको पढ़ाया जाता है लुई अल्थुजर। लुई अल्थुजर जो है उन्होंने मार्क्स के एक मेजर जो स्टेट की थ्योरी था उसको रिवाइज किया। मार्क्स ने basically instrumentalist theory of state, capitalist state दिया था, जिसमें उनका कहना था कि जो कैपिटलिस्ट स्टेट है वो जो जो होल बोर्जोजीज है, मतलब जो इंटायर बोर्जोजीज क्लास है, उसके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने और बढ़ाने के लिए काम करता है, नजर आता है। लेकिन अल्थुजर ने कहा कि इससे भी आगे स्टेट का काम है, ये सिंपली उस बोर्जोजीज क्लास के इंटरेस्ट को नहीं प्रोटेक्ट करता है, बल्कि वो उस सोशल स्ट्रक्चर को रिप्रोड्यूस करता है जो कैपिटलिज्म को बनाए रखता है। इसको structural view of capitalist state कहते हैं लुई अल्थुजर। उन्होंने ही ये कहा था कि मार्क्स के यदि राइटिंग को हम पढ़ें तो हम देखते हैं कि जर्मन आइडियोलॉजी के पहले एक अलग मार्क्स नजर आते हैं, वो यंग मार्क्स हैं, जो एलिनिएशन, जो ज्यादा ह्यूमनिस्ट सोशल थिंकर नजर आते हैं, और आफ्टर जर्मन आइडियोलॉजी जो है वो ज्यादा इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म करते हुए दिखते हैं, जो कैपिटलिज्म के बारे में लिखते हैं। तो ये क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कौन बुक को लुई अल्थुजर ने ये कहा था कि डिवाइडिंग लाइन है between young Marx and mature Marx, और वो है जर्मन आइडियोलॉजी, तो लुई अल्थुजर। आपको यहाँ पे ये भी पता होना चाहिए कि मिलीबैंड और पोलेंजा इनके बीच में एक ग्रेट डिबेट हुआ था instrumentalist versus structural view of capitalist state पे, वो भी कई बार पूछा जाता है। ग्राम्स्ची कैरेक्टराइज फासिज्म एज, ये क्वेश्चन बहुत स्पेसिफिक, यदि आप ग्राम्स्ची को नहीं पढ़ें तो आप इसका जवाब नहीं दे सकते हैं, लेकिन चूंकि ये सिलेबस में है, उन्होंने इसको पैसिव रिवॉल्यूशन कहा था। पैसिव रिवॉल्यूशन यहाँ मैंने लिख दिया, उसका बेसिकली मीनिंग ये होता है कि इसमें कोई ब्लडलेस होता है, जहां रूरल जो है खुद ही चेंज कर देते हैं इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर को विदाउट सोशल प्रोसेसेस को कोई चेंज किए हुए। सोसाइटी वैसे ही रह जाता है, लेकिन इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर रूरल अपने ही इंटरेस्ट में कि उनके रूल को कोई पलट ना दे, खुद चेंज कर लेते हैं। तो फासिज्म उसी टाइप का रिवॉल्यूशन उन्होंने माना था, पैसिव रिवॉल्यूशन। देखिए ग्राम्स्ची से जुड़ी हुई कई जो टर्मिनोलॉजी है वो एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल का कॉन्सेप्ट इन्होंने दिया था, इन्होंने civil society as a fortress, as a trench, इसका कॉन्सेप्ट दिया था, इन्होंने हेजेमनी का कॉन्सेप्ट दिया था, एक तरह का समझिए मैन्युफैक्चरिंग ऑफ कॉन्सेंट जिसको बोलते हैं। तो ये सब चीजें आपको याद होनी चाहिए ग्राम्स्ची के बारे में। अब यहाँ तो गांधी जी के बारे में मैं भी नहीं डिस्कस कर रहा हूँ, आईपीटी में डिस्कस करेंगे, गलती से यहाँ कॉपी पेस्ट हो गया है।
Roy Lenin debate centred around. अब देखिए रॉय यहाँ पे जो है एम एन रॉय हैं अपने इंडिया के, आपको प्राउड होना चाहिए। उन्होंने लेनिन से एक डिबेट किया था कॉमिंटर्न में, जो कम्युनिस्ट इंटरनेशनल था, कॉलोनियल क्वेश्चन पे। उस समय में क्वेश्चन ये मैंने यहाँ लिख दिया है, ये क्वेश्चन थी कि क्या जो कॉलोनियल डीकोलोनाइजेशन का मूवमेंट जैसे इंडिया में हो रहा है, घाना में हो रहा है, अफ्रीका, हर जगह जो हो रहा था, उसमें क्या कम्युनिस्ट जो पार्टी है या जो कम्युनिस्ट जो कम्युनिटी है पूरे दुनिया में, क्या वो उन नेशनल मूवमेंट को सपोर्ट करे? क्योंकि इन सारे कंट्री में जो नेशनल मूवमेंट का जो लीडरशिप था वो बॉर्जुआजीज के हाथों में था। मतलब वो वो वही पेटी बॉर्जुआजीज थे जिसको कि कम्युनिस्ट हेट करते थे। जैसे इंडिया में भी देखिए वो लॉयर, बैरिस्टर और प्रोफेशनल्स थे। तो यहाँ पे इन लोगों को ये होता था कि इन बॉर्जुआजीज को यदि हम हेल्प करेंगे तो ये जो स्टेट बनाएंगे आफ्टर इंडिपेंडेंस वो तो अगेंस्ट कम्युनिस्ट के अगेंस्ट होगा। तो इस पे काफी विवाद होता था, वही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, इसको पढ़ लीजिएगा। Aristotle's classification of constitution was based on the categories of. तो एरिस्टोटल ने आपको जैसे अभी मैंने बताया कि उन्होंने एक सौ अंठावन कॉन्स्टिट्यूशन उस समय के लेके अध्ययन किया, उसको छह आइडियल टाइप, टाइप में डिस्ट्रीब्यूट किया। उसमें से तीन जो थे वो गुड कॉन्स्टिट्यूशन थे, that was monarchy, aristocracy and polity, और तीन उसके परवर्टेड फॉर्म थे, tyranny, oligarchy and democracy. Of course democracy आपको सुनने में आश्चर्य लगेगा, लेकिन in view of Aristotle it was a perverted और बैड फॉर्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और गवर्नमेंट। एरिस्टोटल ने जो ये क्लासिफिकेशन किया था वो इस बेसिस पे किया था कि कौन शासन करता है और किसके इंटरेस्ट में। जैसे मोनार्की में it is ruled by one but but it in it is in the interest of all, तो ये मोनार्की है। जबकि ओलिगार्ची जो है it is the rule by few in the interest of few. Democracy को उन्होंने कहा था it is a rule by many but in the interest of few, जबकि पॉलिटी जो है वो उनके अनुसार से it was rule by many in the interest of many, it's like that. अब आइए दिसंबर 2013 पेपर टू को देखते हैं। ये दिसंबर 2013 आपको देख के यदि आश्चर्य लग रहा हो तो क्योंकि ये मैं नहीं कवर कर पाया था। पार्ट टू में शायद 2013 तक मैंने जाने की कोशिश की थी, 2011 से 2013, लेकिन वहां पे इतना लंबा हो गया था कि मैंने 2013 के दिसंबर साइकिल को छोड़ दिया था, इसलिए मैं इसको यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। मैंने आपको बताया था कि पार्ट फोर में सारे बचे हुए, अ, साइकिल को कवर करेंगे। Who among the following is not a principal character in Plato's Republic? Plato के रिपब्लिक में बहुत सारे कैरेक्टर है जो डायलॉग बोलते हैं, सोक्रेटिस मेन है, उसमें से ये सभी हैं, आप इसको पढ़ लीजिए। लेकिन प्रोटागोरास जो है नहीं है। प्रोटागोरास कौन थे? ये एक सोफिस्ट थे। सोफिस्ट कौन होते थे? वो टीचर होते थे। वो क्या पढ़ाते थे, क्या थे, इनको पढ़ लीजिए। और Protagoras was pre Platonian sophist, बहुत इंपॉर्टेंट है सोफिस्ट, स्टोइक, और इन सबको आपको जानना चाहिए। उस समय में मतलब जो एथेंस था ना, वो विचारधाराओं का समझिए कि वॉल्केनो था, उसमें ये सब थे।
अब ये जो है आप आराम से मैच इसलिए कर लेंगे, आराम से मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आपने काफी ज्यादा पढ़ा है, गाइड वाइड पढ़ा है। तो कैरोल पैटमैन जो है उन्होंने पार्टिसिपेटिव डेमोक्रेसी पे काफी लिखा है, तो आप सी को वन से मैच कर लेंगे और आपका ये क्रैक हो जाएगा। बाकी तो को तो आप सीधा मिला लीजिए। मैकफर्सन जिन्होंने पॉजिटिव इंडिविजुअलिज्म का कॉन्सेप्ट दिया, उन्होंने जो है रियल वर्ल्ड ऑफ डेमोक्रेसी भी लिखा है। तो बाकी चीज डेविड हेल्ड का जो है आप मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी को भी मत भूलिए, डेविड हेल्ड ने एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक ये लिखी है। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, identify the correct sequence of Marx writing in ascending order. तो ये तो मैंने यहाँ पे दे दिया, इस टाइप के क्वेश्चन में तो आपको याद रखना पड़ेगा। तो इसमें इसमें आपको मैं कहूँगा कि जितने थिंकर हैं आपके सिलेबस में उनकी जो मेन राइटिंग है उसका थोड़ा ईयर को जस्ट थोड़ा देख लीजिए, चार पाँच बार वो दिमाग में होना चाहिए। जैसे कि सबसे पहले उन्होंने ये बुक लिखा है थेसिस ऑफ फेयरबैक। फेयरबैक जो है उससे उन्होंने मेटेरियलिज्म लिया था, ये यंग हेगेलियन थे जिससे को काफी प्रभावित थे। देन पॉवर्टी ऑफ फिलोसफी है, ये उन्होंने प्रोधन के, आ, के का एक तरह से रिफ्यूटेशन था। Then communist manifesto and contribution to critic, ये ठीक है देख लीजिए, तो इसमें मैच कर लीजिएगा, मैं छोड़ रहा हूं आपको। एजर्सन है फॉर बिहेवियरलिस्ट, अब ये क्वेश्चन बहुत गलत ढंग से फ्रेम हुआ है, टाइपो है। For behaviouralist it was better to be wrong than vague, ये बात सही है, ये ट्रू है। बिहेवियरलिज्म यही था कि हमें जो है वैल्यू पे नहीं जाना है, वैल्यू रॉन्ग होता है, फैक्ट जो है वो प्रिसाइज होता है, तो ये बात वही कह रहा है। लेकिन यहाँ लिखना चाहिए था for post behaviouralist it is better to be vague than non relevantly precise. जब बिहेवियरलिज्म से लोग आगे निकले थिंकर, तो उन्होंने कहा कि अरे भाई वेग होना बेहतर है लेकिन बकवास में प्रिसाइज नहीं होना चाहिए। प्रिसाइज फॉर व्हाट, मतलब आपको नॉन रिलेवेंटली यदि आप प्रिसाइज हो तो उसे बढ़िया है कि वेग हो। तो ये पोस्ट बिहेवियरलिज्म था जो यहाँ लिखा गया नहीं है, लेकिन ये भी करेक्ट है। पोस्ट बिहेवियरलिज्म को आप समझ लीजिए कि लिखा हुआ है, तो ये बी होगा, दोनों एक, एक दूसरे को के सपोर्ट नहीं करते, अलग अलग फैक्ट है। Who said each person possesses an inviolability founded on justice that even the, चलिए हिंदी में मैं पढ़ देता हूं। मतलब ये जॉन रॉल कहते हैं कि हर पर्सन जो है वो उसको हक है कि वो अपना जो है इंडिविजुअलिटी मेंटेन करे, अपना राइट को वो मेंटेन करे, यही जस्टिस एज फेयरनेस है। और मतलब कि सोसाइटी के कॉमन गुड के नाम पे, सोसाइटी के वेलफेयर के नाम पे आप उसका वो हक इंडिविजुअल से नहीं छीन सकते हैं। यहाँ पे रॉल का जो है इंडिविजुअलिज्म झलकता है, यहाँ पे रॉल का निगेटिव लिबर्टी के तरफ झुकाव झलकता है, यहाँ पे रॉल का राइट वर्सेस गुड में राइट की तरफ झुकाव दिखता है, जो कि कई एग्जाम में पूछा जाता है। इसलिए उन्होंने ये भी कहा था कि रॉल डिसएग्रीड, उन्होंने कहा कि जस्टिस के नाम पे आप loss of freedom for some cannot be made right by a greater good shared by other, इसलिए उन्होंने डिफरेंस प्रिंसिपल को थर्ड नंबर पे रखा, याद रखिएगा आप। तो जॉन रॉल।
Who was the founder of utilitarianism? तो ये तो एकदम लड्डू क्वेश्चंस को बोलते ही नहीं, ऑल ऑफ ए सडन आपको एकदम एक बच्चा टाइप का क्वेश्चन मिल जाए, Jeremy Bentham. Which one of the following writing is not written by Mao? अब ये क्वेश्चन डिफिकल्ट बन सकता है और इसलिए भी डिफिकल्ट है कि जो पीपल वॉर जो सही आंसर है वो लिखा तो उन्होंने ही था, लिखा नहीं था, वो एक बुक नहीं थी, वो उनकी एक मिलिट्री स्ट्रैटेजी थी, ये बुक नहीं था, इसलिए ये इसको छांट दीजिए। बाकी तो बुक है उनके। अब ये क्या था, ये पीपल वॉर के बारे में पढ़ लीजिएगा तभी आप आगे बढ़िएगा। अब आइए दिसंबर 2013 पेपर थ्री को देखते हैं। Who said taxation equal force labour, ये तो दूसरी बार आप देख रहे हैं, रॉबर्ट नॉजिक इस पे डिस्कशन नहीं करते हैं। इसी के बेसिस पे उन्होंने ये कहा कि वेलफेयर स्टेट जो है वो इंस्लेवमेंट है। यहाँ पे इतना अकवर्ड है कि मैं आपका कोई टाइम बर्बाद नहीं करूंगा। ए ऑप्शन सही है, जस्ट मैच कर लीजिए, यदि आपको मन है तो इसको रट लीजिए। इस ऑथर और बुक को सब ऑब्स्क्योर है। आइडियोलॉजी को इस तरह से किसने डिफाइन किया, ये पढ़ लीजिएगा, मैं इतना लंबा पढ़ूंगा नहीं, कोई जरूरत नहीं है, आप आराम से पढ़ सकते हैं। इसको करने वाले जो है मार्टिन सेलिगर हैं। अब ये तो इतना अकवर्ड है कि आपको कुछ याद वाद रहेगा शायद नहीं, या याद करें तो उन्होंने अपने बुक आइडियोलॉजी एंड पॉलिटिक्स में ये बात कही थी। लेकिन जो आपको याद रखना चाहिए वो डेसर्ट ड ट्रेसी को याद रखना चाहिए, जिन्होंने कि क्वाइन किया था पहली बार वर्ड आइडियोलॉजी 1796 में, और ये क्वेश्चन बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है और पूछा जाता है, तो इसको याद कर लीजिए, de Tracy who coined ideology, तो डेसर्ट डे ट्रेसी। एजर्सन देखिए, all political philosophers are political theorist, एकदम सही है। पॉलिटिकल फिलोसफर जैसे कि एरिस्टोटल, प्लेटो, वो पॉलिटिकल थ्योरिस्ट भी थे, लेकिन ये सही नहीं है। All political theorist are not necessarily political philosopher. मतलब जैसे कि मान लीजिए कि आप कहेंगे कि रॉबर्ट डाल एक पॉलिटिकल थ्योरिस्ट हैं, लेकिन वो पॉलिटिकल फिलोसफर नहीं है, क्योंकि वो साइंटिफिक वे में जो है आप थ्योरी कर सकते हैं, तो इसीलिए ये भी सही है। तो ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, तो ये कोई इसको एक्सप्लेन नहीं करता, दोनों अलग अलग फैक्ट हैं, इसलिए बी सही है इसका। Who said that labor power equal the brain, muscle and nerve of the laborer? देखिए लेबर पावर पे मार्क्स ने बहुत काम किया था। लेबर पावर यही जो उन्होंने डिफाइन किया है। उनका कहना था कि जब एक कैपिटलिस्ट लेबर पावर को खरीदता है तो उस लेबर पावर का पूरा वैल्यू वो नहीं देता है, वो उसको मार्केट रेट जो उसके लेबर का होता है वो केवल दे देता है, और वो जो सरप्लस वैल्यू है उसका एक पार्ट वो रख लेता है प्रॉफिट के फॉर्म में, वो थेफ्ट है, यही उन्होंने कहा था। द री, और ये जो थ्योरी उन्होंने लिया था ये डेविड रिकार्डो से उन्होंने लिया था, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। The reappearance of Plato is found, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्योंकि आपको पता है कि प्लेटो की जो आइडियल स्टेट है वो कोई यूटोपिया है, मतलब वो एक ड्रीम है कि ऐसा होगा कि एक आदमी एक काम करेगा, एक क्लास एक काम करेगा, जस्टिस ऐसा होगा कि हर आदमी अपना ड्यूटी करेगा जो भी उसको दिया गया है बिना ताक झांक किए हुए। Communism of wives and property होगा, मतलब कोई अपना फैमिली और प्रॉपर्टी नहीं रखेगा, रूलिंग क्लास। ये सारा ड्रीम था। स्टेट स्पॉन्सर्ड एजुकेशन होगा, पचास साल तक ट्रेनिंग के बाद डिसाइड होगा, फिलोसफर किंग जो है रूल करेंगे। एक ऐसा स्टेट होगा जिसमें कि कानून की जरूरत ही नहीं होगी क्योंकि कोई लॉ को ब्रेक ही नहीं करेगा, लॉ तो जस्टिस ही अपने आप में जो है सबको अपना अपना काम करवाएगा। तो इस टाइप का जो आइडियलिस्टिक है, यूटोपिक है, वो घूम फिर के फिर आता है utopia of sir Thomas More. उन्होंने भी इसी टाइप के एक, एक इमेजिनरी यूटोपिक सिटी कल्पना की थी। City of sun of Campanella भी उसी टाइप का है और न्यू अटलांटिस ऑफ बैकॉन भी। इन सब के बारे में नेट पे जाकर थोड़ा पढ़ लीजिए, इसलिए ऑल ऑफ द एबव। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि ऑल ऑफ द एबव जब भी हो तो आप उसको ही टिक करें, ये मैंने कई बार आपको कहा है यदि आपको कंफ्यूजन हो तो। Which one of the following statement is not correct in respect of Aristotle? Man are by nature unequal, सही है। There is a subordination of inferior to superior, सही है। Women by nature subordinate man के हैं, तो इसलिए ये तो गलत होगा ही जब तीन सही है। उन्होंने स्लेवरी को जस्टिफाई किया, लेकिन यहाँ जो डज नॉट है वो गलत कर देता है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि ये स्लेव के लिए भी बेस्ट कंडीशन है क्योंकि वो वर्चुअस लाइफ लीड कर सकता है एक वर्चुअस मास्टर के साथ में, इसलिए स्लेव के लिए भी वो अच्छा सिचुएशन है और मास्टर के लिए भी, क्योंकि मास्टर को वो फ्री कर देता है day to day mundane work या घर के कोरस से, जिससे कि वो पॉलिटिक्स और हायर जो परस्यूट है उसको परस्यू कर सके। Who did help to humanize J.S. Mill's revised version of utilitarianism? आपको पता है कि J.S. Mill ने यूटिलिटेरियनिज्म को थोड़ा ह्यूमेन बनाया, थोड़ा मोरलिस्टिक बनाया, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि जो प्लेजर है वो हायर एंड लोअर हो सकता है। ये नहीं है कि हम किसी भी प्लेजर को लें और पेन को अवॉइड करें, हम प्लेजर लें लेकिन हम हायर प्लेजर लें, जो जैसे अभी हम और आप ले रहे हैं जो ये हायर प्लेजर है, ना कि मूवी देख के, सो के या शराब पी करके, इस टाइप की जो प्लेजर है उसको उन्होंने लोअर प्लेजर कहा, उसको ज्यादा ह्यूमन बनाया। तो उसमें उनकी पत्नी हैरियट टेलर ने उनको हेल्प किया था। इन दोनों ने मिलकर के सब्जेक्शन ऑफ वुमेन बुक भी लिखा था। फॉर हॉब्स फेलिसिटी का मायने क्या है? ये आसान क्वेश्चन यदि आप पढ़ेंगे और फेलिसिटी को जाके गूगल में देख लिए होंगे तो आपके लिए सब आसान होगा। फेलिसिटी जो है एक्सट्रीम हैप्पीनेस है, तो वो वही है कि एक continued success in obtaining those things which a man from time to time desire. जब आप किसी चीज की चाहत करते हैं वो मिल जाता तो आपको हैप्पीनेस होती है, एक्सट्रीम हैप्पीनेस होती है। लेकिन वो जैसे ही मिल जाती है, मानव का स्वभाव ऐसा होता है कि बस वो दूसरे खुशी के तरफ भाग जाता है, इसको फिर छोड़ देता है, और तब तक वो एक खुशी से दूसरे खुशी पे कूदता भागता रहता है जब तक वो मर नहीं जाता। ये मतलब ह्यूमन ट्रेजेडी है।
इसी पे फेलिसिटी पे जो है जेएस मिल के बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो फेलिसिफिक कैलकुलेटर की बात करते हैं कि क्या हम हैप्पीनेस का कोई कैलकुलेटर बना सकते हैं, क्या उसकी क्वांटिटी को मेजर कर सकते हैं। मिल का कहना था बिल्कुल नहीं, एब्सर्ड है, नहीं कर सकते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। The natural man will be one in whom, चलिए हिंदी में मैं पढ़ देता हूं। मतलब ये रूसो ये कहते हैं कि मैन जो है यदि अच्छे से ट्रेनिंग दिया जाए तो नेचुरल मैन बनेगा और वुमेन जो है नेचुरल वुमेन बनेगी। मतलब कहने का है कि नेचर जैसा चाहता है मैन को वैसा बनेगा। कैसा चाहता है, उसका स्ट्रांग विल पावर हो, कॉन्शियंस हो और वो स्टीड फास्ट रीजन हो। मतलब ये नहीं कि वो मतलब लोटे पर का, डगड़े पर का बैगन नहीं हो, मतलब वो बिन पेंदी का लोटा नहीं होगा, उसका रीजन स्टीड फास्ट होगा, हर जगह उसका अप्लाई करेगा और वो जो है हार्मोनाइज करेगा जो उसमें दो जो भगवान ने दिया है, एक सेल्फ लव, अपने को प्यार करना, और जो पीटी या सिंपैथी। तो इस तरह का नेचुरल मैन बनेगा और नेचुरल वुमेन बनेगी। उनका जो बुक है इमिल, इमिली, इमिली भी बोलते हैं, ई एम I L, इमिली जो एजुकेशनल ट्रीटीज है, उसमें उन्होंने जो है यही बात कही है कि एजुकेशन एक प्रोसेस है जो मैन को नेचुरल मैन डेवलप करता है और वुमेन को नेचुरल वुमेन। इसकी कई जगह जो है बुराई की गई, खास करके जो फेमिनिस्ट थिंकर थी मैरी वोल्स्टनक्राफ्ट, उसने तो पूरा एक बुक लिखा vindication of right of women, जिसमें उन्होंने रिफ्यूट किया इस तरह के natural differentiation of man and women जो रूसो ने कहा था। तो Rousseau. Locke essays concerning human understanding was a refutation. Refutation मतलब कि उसको काटना, मतलब किसी का आर्गुमेंट को काटना। तो उन्होंने दो बुक लिखा था, एक जो था ह्यूमन, जो एसे कंसर्निंग ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग, ये बुक को आपको याद रखना चाहिए टेबुला रासा के कॉन्सेप्ट के लिए। टेबुला रासा मतलब ये होता है जिसमें कि लॉक कहते हैं कि जब ह्यूमन पैदा होता है बच्चा तो उसके दिमाग उसकी खाली स्लेट होती है, उस पर कुछ नहीं होता है। मतलब वो पैदा, जो हम लोग कहते हैं ना अभिमन्यु जो है पैदा ही हुआ था चक्रव्यूह का वो छह लेकर के, ये सब उनका कहना ये सब गलत है, कुछ भी नहीं होता है। जो भी हम सीखते हैं वो पैदा होने के बाद जो हमारा एक्सपीरियंस होता है उसी से नॉलेज हमारे ब्रेन में आता है। इसको, इस थॉट को इंपेरिकल थॉट बोलते हैं। इसका उल्टा रैशनलिस्ट थॉट होता है जिसमें ये माना जाता है कि नॉलेज का सोर्स जो है वो ए प्रायरी है, मतलब कहीं हमारे जीवन के पहले भी है, और वो ट्रांसेंडेंटल है, मतलब जो हमको दिखता है ये विजुअल वर्ल्ड उसके परे भी जो है कहीं से कोई नॉलेज हम लेते हैं। जैसे प्लेटो एक रैशनलिस्ट है और लॉक जो है इंपेरिसिस्ट है। तो वो जो बुक उन्होंने लिखा the concerning essay concerning human understanding, उसमें उन्होंने रिफ्यूट किया था हॉब्स के लेवाइथन में जो बहुत निगेटिव जो ह्यूमन का वर्णन किया गया था उसको उन्होंने रिफ्यूट किया इसमें। ये मैंने क्वेश्चन इसलिए लगाया था कि उन्होंने रॉबर्ट फिल्मर के पैट्रियार्का, एक बहुत फेमस बुक थी लॉक के पहले उन्होंने लिखा था, जिसमें उन्होंने मोनार्किकल एब्सोल्यूट मोनार्किज्म की जो है समर्थन किया था, उसको उन्होंने रिफ्यूट किया था अपने मोस्ट फेमस बुक लॉक ने टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट में, उसको उन्होंने काटा था, उसमें उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट की बात की थी।
अब ये जो सितंबर 2013 का जो पेपर है ये मैंने क्यों लिया है, क्योंकि ये एक ऑड पेपर था जो कुछ सप्लीमेंट्री पेपर था। चलिए इसमें कुछ क्वेश्चन अच्छे मुझे लगे तो मैंने पिक कर लिया है, ये एक एडिशनल बोनस समझ लीजिए। The idea of participatory democracy originate with, ये कोई भी बोलेगा आपको पता है रूसो में जनरल विल जो है it was nothing but participatory democracy का एक नमूना। Plato described the working of human mind by, ये क्वेश्चन आसान होना चाहिए क्योंकि ये सारे जो डिवाइसेज हैं, allegory of the cave, metaphor of the divided line and doctrine of form, ये सब सब तो चूंकि ऑल ऑफ द अबव तो और आसान हो जाता है आपको ऑल ऑफ द अबव लगाना। इन सब के बारे में आप पढ़ लीजिए, मैंने बहुत डिटेल में बताया है, वीडियो लंबा हो जाएगा इसे मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। John Rawls theory of justice combine, अब इसको चारों को जब आप पढ़ेंगे तो यहाँ देखिए कमांड इकोनॉमी कभी वो सपोर्ट नहीं करेंगे, यहाँ पे आप सोशलिस्ट डेमोक्रेसी कभी सपोर्ट नहीं करेंगे, नन को तो छोड़ दीजिए, तो इसलिए एक ही बच जाता है और ये है, आप इसको पढ़ लीजिए, डेमोक्रेसी, मार्केट इकोनॉमी और रीडिस्ट्रीब्यूटिव वेलफेयर स्कीम का संगम था उनका जो theory of justice as fairness था। Who differentiated between antagonistic and non antagonistic contradiction, तो ये तो आपने यदि माओ को पढ़ा है, माओ जेदांग का, तो आपको पता होगा। बेसिकली उनका कहना था कि समाज में दो टाइप के जो है कंट्राडिक्शंस होते हैं, एक एंटागोनिस्टिक जो कि बहुत बिना किसी खास मारपीट, दंगा फसाद, रिवॉल्यूशन के सुलझाए जा सकते हैं, जिसमें कि फंडामेंटल डिफरेंस नहीं होता है, नॉन एंटा सॉरी नॉन एंटागोनिस्टिक, यदि एंटागोनिस्टिक हो तो उसके लिए तो रिवॉल्यूशन करना ही पड़ता है। गिवन बिलो, चलिए एजर्सन देखते हैं। John Stuart Mill is a reluctant democrat, सभी जानते हैं, yes. All people are fit for democracy, उनके अनुसार से नहीं, ये फॉल्स है, इसलिए सी हो जाएगा। सभी पीपल फिट नहीं है डेमोक्रेसी के लिए, उन्होंने तो हम लोगों को अनफिट करार दिया था, हम लोगों को बारबेरियन करार दिया था। अब आइए पेपर थ्री लास्ट साइकिल डिस्कस कर रहे हैं। Who among the following is a defender of Plato, यहाँ मैंने बहुत सारे इंफॉर्मेशन दे दिए हैं अपने ही वीडियो से। प्लेटो के एडमायरर ये सब हैं, पढ़ लीजिए, उनके सबकी बुक पढ़ लीजिए। वहां पे लेविंसन भी दिखते हैं, वही लेविंसन यहाँ आंसर में भी आते हैं। प्लेटो के जो क्रिटिक हैं वो भी जान लीजिए, यहाँ पे कार्ल पॉपर से लेके क्रॉसमैन एंड फिटे हैं, इन सब का भी बुक को पढ़ लीजिए। Who defines citizen as sharing in the civic life of ruling and being ruled, basically Aristotle कहते हैं कि सिटीजन वो है जो रूल कर भी सकता है और रूल्ड हो भी सकता है, वही सिटीजन है। जो केवल रूल्ड होगा वो तो स्लेव हो गया। सो सिटीजन की जो थ्योरी है एरिस्टोटल की, वो बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है, उसको पढ़ लीजिएगा। पांच नंबर क्वेश्चन देखिए, among the following whose political theory is based on nominalism. तो ये देखिए नॉमिनलिज्म होता क्या है पहले ये समझिए। नॉमिनलिज्म जैसे थ्योरी ऑफ फॉर्म जो था प्लेटो का नॉमिनलिज्म था, ये एक तरह का एब्सोल्यूट आइडिया की कॉन्सेप्ट है, जैसे कि फूल होने का कॉन्सेप्ट, स्ट्रेंथ स्ट्रांग होने का कॉन्सेप्ट। जो नॉमिनलिज्म उसको काटता है, वो कहता है ये सब सब कुछ भी नहीं होता है, ये एब्सोल्यूट कोई आइडिया नहीं होता है, जो पर्टिकुलर जिसको हम महसूस कर सकते हैं, एक्सपीरियंस कर सकते हैं, बस वही सच्चाई है, बाकी कुछ नहीं है। स्ट्रेंथ कुछ नहीं है। स्ट्रांग आदमी होता है, उसको यदि फिजिकली मेजर करो कि ये ज्यादा स्ट्रांग है, ये ज्यादा स्ट्रांग है, what is strength? Even six क्या होता है, नंबर जो आप बोलते हैं वो सब सब नॉमिनलिज्म है, उसका कोई मीनिंग नहीं होता। आपको छह रसगुल्ला कोई दे दिया तो छह अपना, उसको आप सात बोलो चाहे आठ बोलो, है तो वो छह।
तो ये नॉमिनलिज्म है। तो इस तरह का इंपेरिकल जो एकदम पर्टिकुलरिस्टिक जो चीज एग्जिस्ट करता है केवल उसी में, उसी के बेसिस पे अपनी थ्योरी हॉब्स ने बनाया था। John Locke two treatise on civil government is a critic of, just हमने बताया आपको कि ये क्रिटिक था फिल्मर के पैट्रियर्का का, तो ये यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है। Who among the following is not an exponent of contextualism? तो कॉन्टेक्चुअलिज्म क्या होता है कि किसी भी क्लासिकल टेक्स्ट को समझने के लिए उसको उसके कॉन्टेक्स्ट में जाकर के ही समझना पड़ेगा। यदि आप प्लेटो के रिपब्लिक को आज के समय में समझेंगे, बोलेंगे कि ये क्या बकवास बातें कर रहा है, तो गलत है। आप जो है फोर्थ या फिफ्थ सेंचुरी बीसी का एथेंस को समझिए, उस समय में क्या थी सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट और उसमें वो बातें कह रहे थे, उस कॉन्टेक्स्ट में उसको जो है समझने की कोशिश करनी चाहिए। स्किनर, पेकॉक, विंच, ये सब सब जो है कॉन्टेक्चुअलिज्म में बिलीव करते हैं, एक्सेप्ट विटगेंस्टीन। विटगेंस्टीन का जो है मेरे प्रोनाउंसिएशन में मत जाइए, लुडविग विंट विंसगिंस्टीन, ये जो है ऑस्ट्रियन ब्रिटिश फिलोसफर थे, उनके बारे में सारा कुछ पढ़ लीजिए और भी पढ़ लीजिए। और उनकी जो ये बुक है ट्रैक्टाटस, ये तो मतलब लॉजिक की एक बहुत बड़ी ग्रंथ है, पतली बुक लेकिन बहुत बड़ी ग्रंथ। Which among the following is correct? General will क्या है? ग्रुप माइंड है, कॉमन मी है, माय ओन रियल विल है, सब विल का जो है से कॉमन निकला हुआ जो है डिसीजन है, all of the above. Again all of the above है तो आप बहुत सेफ हैं, उसी को आप टिक मारिए। Who among the following thought of human being as homo faber? अब ये वर्ड से आप टकराएंगे पहली बार तो चौंक जाएंगे, लेकिन दूसरी बार नहीं। होम फेवर का मतलब होता है टूल मेकर। ह्यूमन अब टूल बना सकता है, इसीलिए वो अपने को हमेशा अपने लाइफ को इंप्रूव कर सकता है। मैन द मेकर, ये जो है मार्क्स ने कहा था। Who among the following say that the worker do not, बहुत लंबा सा वर्कर के बारे में उन्होंने कहा है कि रिवॉल्यूशनरी आइडियोलॉजी में भरना पड़ेगा, वही जो इंटेलेक्चुअल को जो आह्वान करते हैं कि आप प्रोलेटेरिएट रिवॉल्यूशन में मतलब उनको इंस्पायर कीजिए लेबर को प्रोलेटेरिएट मूवमेंट के लिए, ये लेनिन कहते हैं। Identify the correct sequence of the book written by Hayek. Hayek जो है लिबर्टेरियन है, मिल्टन फ्रेडमैन और रॉबर्ट नॉजिक के साथ में। इनकी जो ये बुक है इसको तो कभी भूलिएगा मत, रोड टू सर्फडम। इसके अलावा ये पूछा जाता है कि किसने जो है सोशल जस्टिस को मिरेज कहा, वो इसी बुक के कारण कहा जाता है। इसके अलावा rules and order and constitution of the liberty, इसमें आंसर सी है, आप बस देख लीजिएगा, लेकिन ये बुक को जरूर जानिए, इसमें क्या उन्होंने लिखा है वो भी जान सकते हैं। ये मैचिंग बहुत आसान है क्योंकि नोन है। माइकल सैंडल ने ये बुक लिखा है, liberalism and the limits of justice. Michael Sandel और वॉल्जर ये सब जो है कम्युनिटेरियन थिंकर हैं। बर्नस्टीन भी जो है सोशल, सोशल डेमोक्रेसी की तरफ जाते हैं। तो माइकल सैंडल का ए का फोर और इससे आपको क्रैक हो जाता है, बाकी को मैच कर लीजिएगा तभी आगे बढ़िएगा।
So okay dear student, thank you very much for watching. यदि आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और यदि आप इंटरेस्टेड हैं मेंबरशिप ग्रुप ज्वाइन करने का, जिसमें कि कई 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 आपको बेनिफिट देने की कोशिश की जा रही है और आप Political Science HELP कम्युनिटी को सपोर्ट भी करेंगे, बट बेसिकली वो टेस्ट सीरीज है जिससे कि आप क्रैक कर पाएंगे UGC-NET और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को। यदि आप पीजीईटी के स्टूडेंट हैं तब तो आपको जरूर ज्वाइन करना चाहिए। UGC-NET यदि दे रहे हैं तो आपको बहुत इमेंसली फायदा होगा। आप EXAM GUIDE, आई होप कि आपने आईआर गाइड डाउनलोड कर लिया होगा, इसके पहले Entrance test वाली गाइड भी की होगी, मॉडल क्वेश्चन पेपर भी आपने देखा होगा। ये सारे जो अभी मैं बना रहा हूं इसको एक बुक वेब फॉर्म में लाने की भी मैं कोशिश करूंगा। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो अपना मेल कीजिए, name and Telegram mobile number, इस तरह से मुझसे जुड़िए। And be safe and be happy. See you again very soon with another theme जो कि होगा इंटरनेशनल रिलेशन पे। बाय।